जहनबाज जिले के घोसी थाना चेत्र के लखाबर गाउं के बधार से एक देशी बंदूक एबम जिंदा कर्तूज बरामत किया गया है घोसी थाना की पुलीस को गुप्तु सूचना मिली की लखाबर गाउं के उत्तर केविन में हतियार रखा हुआ है गोसी के थाना अध्यक्ष निखिल कुमार के नित्रित में एक छपामारी दल का गठन किया गया जब पुलीस उस केविन के पास पहुँची तो दिखा कि उसमें ताला लगा हुआ है पुलीस द्वारा किसी तरह से उस केविन के दरवादय को खोला गया पुलिस जब अंदर पहुँची तो देखा कि एक बोरा में देसी बंदूक एबं जिन्दा कार्तूस बांद कर रखा हुआ है पुलिस द्वारा इस देसी बंदूक एबं जिन्दा कार्तूस को ब्रामत कर लिया है यह केविन डोमन यादप का बताया जाता है पुलीस द्वारा बंदुक को ब्रामत कर लिया गया है और अस्थानिय थाना में प्रात्मी की दर्ज कर जाच में जुट गई है जाच के बाद ही असपस्ट हो पाएगा कि किसके द्वारा इस के बिन में हतियार रखा गया है पुलीस सभी पहलुओ पर अपने असर से जाच में जुट गई है पुलीस का कहना है कि हतियार रखने वाले को जल्द से जल्द गिरफतार किया जाएगा गोशी के थाना द्यक्ष ने बताया कि सभी पहलू पर जाच की जा रही है इसके बाद ही पता चल पाएगा कि ये हतियार किस कारण से रखा गया है और यहाँ हतियार कहां से लाया गया सभी पहलू पर जांच की जा रही है जांच के बाद असपस्ट हो पाएगा दिनेश कुमार की रिपोर्ट झाल पर जांच के बाद ही है झाल